अज़ो एंड वेल्कम स्ट्रेंट्स तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले डैमो लेक्षर है आप लोगा सो आप किस तरीके से प्रिपेशन करोगे सिक्स्थे एंट्रेंट्स के लिए इस प्रिपेशन के लिए प्रिपेशन के लिए किस तरीके से आपको सिक्स्थे एंट्रेंट्स का एडमिशन अपना लेना है उसके लिए हम लोग बात करेंगे सबसे पहले इस प्रिपेशन करने है अगर आप एम्यू के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो एम्यू में मैक्स, साइन्स, लेंगविज ये तीन सब्जेक्ट आपके यहां पे मैटर करती हैं मैक्स, साइन्स, एंड लेंगविज अगर हम बात करें इस वीडियो में में लिए अलीकर मुसलिम यूनिवरस्टी के लिए अगर आप प्रिपेर गर रहे हैं उन लोग के लिए हैं मैक्स की अगर बात करें आप मैक्स का क्या वेटेज रहता है वो 30 कोशन का होता है कितने मरक्स करी करेंगे यह 30 questions आपके बास 30 marks carry करेंगे इसी तरीके से science होती है हमारे पास science 30 marks की होती है और इसमें भी आपके बास 30 questions होती है और कैसे questions होंगे objective questions होंगे मतला आपको यहाँ पर multiple choice questions यहाँ पर given होंगे यह 30 questions आपके यहाँ पर science के given होंगे जिसमें आपके कितना weightage होगा 30 marks का इसी तरीके से language के या तर बात करेंगे लेंग्विज में आपको English यहाँ पर दी जाएगी English Hindi and Urdu English Hindi and Urdu English या फिर Hindi या फिर उदो कितने marks की होगे किस type के questions होंगे वो अगर हम बात करें language का total questions होता है 25 marks का कितने questions होती है 25 questions होती है जिसमें कितने marks होती है 25 marks होती है आप English में किते questions आते हैं, देखे, 9 questions English के आगे, 8 और 8 आपके Hindi उर्दू के आगे, या फिर ऐसा हो सकता है, 9 questions उर्दू के देदी गए, 8 questions English, 8 questions Hindi, इस form में आपका मेटेज होता है, तो यह vary करता है हमारा, टोटल जो है हमारा 25 questions रहते हैं, AMU 6th entrance के लिए, ठीक है, तो आप लोग का अगर target है, ठीक है, अलीकर मुस्रीमी उनिवस्टी में admission लेने का, मिंटो सर्किल, STS, या पर, RMPS, राजमहिंदर प्रताप स्कूल, ठीक है, सिटी स्कूल जीसे हम कहते हैं, ABK, ओके, तो यह आप इंग्लिश, हिंदी, उर्थू, इतने marks का होगा, mathematics आपका, 30 marks का होगा, जिसमें 30 questions होगे, सारे questions आपके objective होगे, मतलब आपको यहाँ पर option given होगे, A, B, C and D, ठीक है, इस तरीके से 4 option आपको अधेशा given होगे, कोई एक आपको इसमें से answer होगा, तो आपको बस यहाँ पर tick कर करके आणा होगा, ठीक है, मतलब आपको यहाँ पर option इस तरीके से दे रखे होगे, circle में, जो आपको OMR sheet मिलेगी, उसमें आपको इस तरीके से fill करके आणा होगा, जैसे A answer होगा, तो A fill कर दोगी आप, ठीक है, ऐसे ही आपके जितने total questions कितने हैं हैं हमारे, 30 questions इसमें होगे, 30 questions होगे, science में, 25 questions होगे, language में, जिसमें English, Hindi and Urdu, तो आपको अच्छे से language को भी cover करना होगा, total जो weightage होता है हमारा, वो होता है 85 का, कितने questions होते हैं, 85 questions होते हैं, जो weightage कितना carry करते हैं आपके, 85 marks carry करते हैं, हर एक question में, एक answer मिलेगा, एक आपका यहाँ पर marks carry करेगा, ओके, अब यह तो बात होगी, marks की basis में, क्या चीज़े cover होगी, क्या syllabus होता है, कहां से क्या पूछे जाएगा, तो आपने अपनी जो 5th class पढ़ी है, जो भी आपने 5th class में अपना पढ़ा है, maths में, science में, language में, उसी पर based होती है, तो Urdu जो हैं यहाँ पे, जो ABU में 5th class में पढ़ faculty, different faculty, सारी आपको यहाँ पर teach करेंगे, तो अगर आप लोग का target, अलिगर मुस्लिम यूनिवस्टी में, 6th entrance का है, 6th में admission लेना है आपको, तो आपको अच्छे से, अभी से, अपना preparation start करनी होगी, चाहे आप AMU target करके चल रहे हो, यह पर जामिया, मिलिया, स्लियामिया target कर यह पर आपका नबोदिया का है, यह पर सेने की स्कूल का है, इसका common syllabus रहता है, 5th class में से आपका सारी चीज़े cover होती है, ओके, तो यह आप लोग याद रखिएगा, ओके, नेक्स्ट बात यह आती है, जैसे कि हमारे पास, टोटल जो questions होंगे, वो 85 questions होंगे, AMU के अगर मैं मैं भी बात करूँ आपके लिए, AMU के लिए, जामिया में कोई भी आपका interview नहीं होगा, नबोदिया में कोई interview नहीं होता है, लेकिन अलीकर्ण Muslim University में यह जो 85 questions होती है, जामिया में 100 questions होते है, यह आप रखिए, जामिया में 100 questions होंगे, नबोदिया में JNBS T में 100 questions होंगे, लेकिन AMU में 85 questions आपको दी जाएंगे, इसके साथ साथ आपको 15 marks का अपना 15 marks का interview आपका पराय जाए गए हमें, interview, okay, interview आपका लिया जाएगा, admission होने के बार, मतलब जैसे कि आपके पास यहाँ पे 3 student है, हमें 2 seat reserve करनी है, हमने क्या करा, 3 students का selection कर दिया, पहले invite करा हुए, ठीक है, अब 3 में से 2 seats की requirement है, बस 2 fill करनी है, तो हम क्या करेंगे, एक को reject करेंगे, तो वो reject कहां पर होगा, interview में आके, okay, तो आपको अपना जो base है, अपना जो concept है वो इस तरीके से prepare करना है, कि आपको अपना interview की भी अभी इससे preparation करनी है, क्योंकि यह 15 marks का weightage है, इसका, total जो आपका यहाँ पे weightage होता है, वो 100 का होता है, कितने का होता है हमारा, 100 का होता है, तो यह 100 marks में आपका एक return test होगा, जो होगा आपका 85 marks का, okay, जिसमें 18 questions होगे, औ आपका interview होता है, तो दोनों चीसे matter करते हैं, याद रखिएगा, इसमें return test qualify करने के बाद भी selection रुख जाता है, तो उसके साथ साथ आपको इसकी भी preparation करनी है, तो हम लोग का जो session है, हम लोग daily classes provide करते हैं, जिसमें अगर आपको online तयारी करनी है, अपनी, okay, online preparation करनी है, इसमे मैं पहले आपको बता दू, इसमें minimum language में आपके 40% होने चाहिए, 40% that is equal to 10 marks, इससे जाधा लियाओ, इससे जाधा लियाओ, आप कोई problem नहीं है, इससे कम नहीं होने चाहिए marks, language में 25 में से 10 marks लेकर आने ही है, जब ही आपकी आगे की copy check होगे, okay, अगर आप इससे कम लेकर आ अब interview हो है आपका, interview कित्ते का है, 15 marks का, 15 marks में minimum कम से कम, आप written test में कित्ते भी लियाओ, 81 लियाओ, लेकिन marks interview में 6 marks से कम अगर आ रहे है, मतलब 40% से अगर आपके less आ रहे है marks, मतलब 6 से smaller आ रहे है, minimum 6 की requirement होती है, कित्ती requirement होती है, 6 marks की interview में, इससे कम नहीं आने चाहिए, okay सो यह आपका यहाँ पर qualify करने के लिए, यह सम basic requirement है आपके, age criteria आपको पता होना चाहिए, guide to admission अभी release होने वाली है, AMU की 2023 के लिए, तो आप उसमे age criteria अपना जरूर चेक करिएगा, okay, सो यह हम लोग का basic सारी चीज़े है, क्या क्या चीज़े आपकी cover होती है, admission के लिए, और स different states से belong करते हैं, आप अलीगण में नहीं हैं अभी, ठीक है, या फिर आप जामिय के लिए prepare करना चाहरे हैं, या फिर आप prepare करना चाहरे हैं, नगोदिय के लिए, सैनिक स्कूल के लिए, तो आप घर बैटे अपनी तयार ही कर सकते हैं, okay, अलीगण coaching center अपना online platform चला रहा है, जिसमें classes, live classes हम लोग कराते हैं, recorded lecture facility हम लोग के पास available है, study material हम लोग provide करते हैं, by post address में आपका transfer करते हैं, test series हम लोग conduct कराते हैं, practice sheets हम लोग provide करते हैं, तो ये सारी facilities हम लोग आपको घर बैटे हैं, आपको अपनी घर में बैट के तयार ही कर सकते हैं, okay, so देखे, online platform हम लोग online platform, उसकी तरूँ आप लोग join हो सकती है, is given number पे आप contact करके 8954682411, या फिर कोई भी आपको age criteria से कोई भी related information, कोई भी basic admission की form पे लब date, ये सारी चीज़े आपको contact कर सकते हैं, is given number पे, 8954682411, okay, so next, अगर मैं बात करूँ यहाँ पे हमारे पास online platform भी साथ हम लोगा offline, offline platform है, offline, जिसमें अलीगर में आपको आना होगा, अलीगर coaching center में, ठीक है, तो अलीगर coaching center में आप अब्दुल्लागर्स college में visit कर सकते हैं, near अब्दुल्लागर्स college, okay, यहाँ हम लोगा एक center है, अब्दुल्लागर्स college के पास, औ और एक center हम लोगा, ड्रामगार्ट रोग, ड्रामगार्ट रोग, सो यह हम लोगा offline center है, offline platform है, okay, तो आप लोग यहाँ पे visit करके अपना admission ले सकते हैं, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, last year हम लोगा rank first, sixth entrance में general rank थी हम लोगें से, okay, इसी तरीके से, जामिया में भी हम questions थे हम लोगे, okay, so students का जो मेहनत है, वो result शो करता है, इसी तरीके से आपको अपनी strategy बना के preparation करनी है, यहाँ हम लोग जैसे live classes कराते हैं, आपको अपना support, अपना reply, अपने practice से आपको करना होगा, आपको test series से आपको performance पता चलेगी, तो हम लोग की application है, अलिकर coaching center ही, उसके आप classes को जाइन कर सकते हैं, आपको बस इस given number भी contact करना है, okay, so यह सारी हम लोग का concept is sixth entrance के लिए अगर आप preparation कर रहे हैं, okay, so all the very best and thank you.